नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो Filmi Opinion. तो अब हम आपके लिए रिव्यू करेंगे recently released Bollywood biopic movie 800 की, जो श्रीलंकन क्रिकेटर muttiah muralidaran की बायोपिक है और जिसको सिनेमा रिलीज के बाद उतना सक्सेस ना मिलने के बाद डायरेक्टली जो है ओटीटी पे रिलीज कर दिया गया है। जियो सिनेमा की ऐप पे आप इसको देख सकते हो एब्सोल्युटली फ्री। तो मुझे कैसा लगा ये फिल्म, डिटेल्स में बात करेंगे इस वीडियो के अंदर में। रिक्वेस्ट एक ही है, वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा। कुछ भी अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए, first of all muttiah muralidaran is one of the finest test cricketer that world has produced और श्रीलंका से वो बिलोंग करते हैं और हमारे मतलब तमिल रिलीजन की है, तो नेचुरली एक इंडिया कनेक्शन भी उनका बनता है। तो बाकी सब तो ठीक ही था, मतलब as a topics, as a biopic, as a character जिसको चुना गया था तो वो काफ़ी बढ़िया था। और सबसे बड़ी बात है कि इनकी लाइफ में इतनी अप्स एंड डाउन्स है, तो बहुत सारे ऐसे सिनेमेटिक मोमेंट्स है, बहुत सारे ऐसे ड्रामा है जिसको एक बायोपिक के अंदर में बहुत खास दिखाया जा सकता था। लेकिन क्या ये फिल्म उसमें खरा उतरती है, तो डिटेल्स में बात करेंगे इस वीडियो के अंदर में। देखिए, पहली चीज़ जो है, अभी इंडिया में कोई भी स्पोर्ट्स बायोपिक आप बना लो तो आपका एक कंपैरिजन जो होने वाला है वो है आपकी धोनी की बायोपिक के ऊपर, the Dhoni, M S Dhoni the untold story. ये होगा ही, क्योंकि ये one of the finest sports biopic India has ever made. तो जब भी आप बनाओगे कुछ भी, और स्पेशली ऑन द क्रिकेटर्स, तो आपका कंपेरिजन जो है बेंच मार्किंग उसके साथ किया जाएगा। अब देखिए, धोनी का अगर मैं बात करूँ, देखिए अभी भी कोई भी मान लीजिए वी एफ एक्स का कोई भी फिल्म स्टडीज़ का कोर्स होता है, कंप्यूटर ग्राफिक्स का कहीं पे भी कोर्स होता है, तो धोनी के बारे में वहाँ वहाँ पे एम एस धोनी फिल्म के बारे में वहाँ पे बताया जाता है, वहाँ पे बात किया जाता है, सिखाया जाता है उससे। क्योंकि ये फिल्म ऐसी एक इकलौती फिल्म है जहाँ पे आप लगभग मान लीजिए जो नाइन्टी परसेंट सीन्स जो है उसको ना रिक्रिएट किए हुए सिर्फ वी एफ एक्स के माध्यम से, सिर्फ सी जी आई के माध्यम से सुशांत सिंह राजपूत का फेस जो है वो मॉर्फिंग कर दिया गया था हमारे एम एस धोनी के शरीर के ऊपर। तो इस कारण से वो बहुत ही रियलिस्टिक और बहुत ही रियल लग रहे थे। बाकी सब जितने भी बायोपिक की बात करूँ या फिर 800 की भी मैं बात करूँ, तो इसमें सबसे बड़ी कमजोर दिख वही है कि जहाँ पे भी ये सारी चीज़ें जो रिक्रिएट की गई है, लाइक 1996 वर्ल्ड कप फाइनल, या फिर मान लीजिए ऑस्ट्रेलिया सीरीज इन जहाँ पे उसको उनको नो बॉल्स मतलब एज ए चक्कर बुलाया गया, या फिर मान लीजिए जो इंग्लैंड की दौरा था जहाँ पे उनको मौका नहीं मिला। हर जगह में ना जि, जितने भी जगह है सब जगह में स्टेडियम या फिर मान लीजिए क्राउड या फिर मान लीजिए आपका मतलब प्लेयर्स, सब कुछ रिक्रिएट किया गया है और वहीं पे जो है मेजर डिस्कनेक्ट बनता है। यहाँ पे अरविंद डी सिल्वा और साथ में आपका हमारे अर्जुना रणतुंगा, ये दो किरदार छोड़ के बाकी कोई भी श्रीलंकन टीम और एक कालू वितरना, तो इन तीनों को छोड़ के बाकी किसी के किसी का जिक्र भी नहीं किया गया है। और सबसे बड़ी बात है, इन तीनों के साथ भी रिजेम्बलेंस बहुत ही कम है। जो मतलब बंदा अर्जुना रणतुंगा का कैरेक्टर प्ले कर रहा था वो थोड़ा बहुत जो है मतलब उसको आ, मतलब पुल ऑफ कर सकता था, लेकिन अरविंद डी सिल्वा, कालू वितरना, ये सब लग ही नहीं रहे थे। Even the major part Sanath Jayasuriya is also missing, Chaminda Vaas is missing. तो ये एक बहुत बड़ा डिस्कनेक्ट है जो फिल्म को आप फिल्म से आपको डिस्कनेक्ट करता है। And second is the face.
muttiah muralidaran का लुक अलाइक मिलना मुश्किल है, तो देखिए जिसको बनाया गया है तो वो इतने, मैंने तो उनका एज सच बहुत खास काम तो देखा नहीं है इससे पहले, तो वो कनेक्ट जो है सुशांत सिंह राजपूत के साथ बनता है हम लोग का, वो नहीं बनता है यहाँ पे। Sushant Singh Rajput never look like M S Dhoni, but he pulled off that character, that is the important part. तो यहाँ पे जो बंदे ने उसका कर-, किरदार किया है तो टू सम एक्सटेंट वो लुक लाइक है, लेकिन वो कैरेक्टर को, muttiah muralidaran का कैरेक्टर को वो पुल ऑफ नहीं कर पा रहा है। उनका डिलीवरी के टाइम में डिलीवरी का एक्शन जो है, या फिर मान लीजिए जब वो डिलीवरी करता था उसका फेशियल एक्सप्रेशन इतना खतरनाक हो जाता था, वो सब चीज़ क्लोजअप में दिखा ही नहीं गया है, क्योंकि डायरेक्टर को भी पता था कि वो पुल ऑफ नहीं हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें थी जो बायोपिक्स में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, जो यहाँ पे मिसिंग है। अब बात करते हैं कहानी और मान लीजिए यहाँ पे प्लॉट की, तो देखिए कहानी में भी बहुत सारे कमजोर करिया है। फॉर एग्जांपल देखिए उनकी जो शादी है, यहाँ पे सडनली आपको एक दिखाया जाता है कि जो मतलब जितने भी फ्लैशबैक्स है, जितने भी अदर इंसिडेंट्स उनके लाइफ में हो रही है, तो वो सारी चीज़ों को ना वन लाइनर में दिखाया दे रहा जा रहा है कि उनका मैरिज ठीक हो गया, अब उनका जो है एंगेजमेंट हो रहा है, बस द गर्ल कम्स इन। तो ऐसा है। उनकी दादी का डेथ, उनका दादी is playing a very important role in in his life. दादी का डेथ हो गया, सिर्फ फोटो दिखा दिया कि माला चढ़ाया हुआ है, दादी गुजर गई है। तो ऐसा बहुत सारे ओकेशंस है, बहुत सारे इंसिडेंट्स है जिसके साथ मतलब आप सच माने तो मतलब आपको वो लगेगा कि इवेंट मिसिंग आउट है। और जो एम एस धोनी का जो इंस्पिरेशन है, उसके मम्मी पापा जो है उनको भी दिखाया गया ठीक से, लेकिन ऐसा कोई मोटिवेटिंग कोई डायलॉग्स नहीं है, ऐसा कोई सिचुएशन नहीं है जो आपको मतलब आ, क्या बोले हॉल पे सीटी बजाने में या ताली देने में मजबूर कर दे, ऐसा कोई गूज़बम्प मोमेंट्स नहीं है। 800 विकेट वाला चीज़ जो है, इसका जो नरेशन स्टाइल है, देखिए नरेशन स्टाइल अच्छा है कि एक जो जर्नलिस्ट है सीनियर, वो दूसरे एक जूनियर जर्नलिस्ट को, एडिटर को जो है वो पूरा ब्रीफ कर रहे हैं उनका करियर, तो नरेशन स्टाइल वगैरह जो है वो सही है। लेकिन 800 विकेट को सेलिब्रेट करने का जो तरीका है, जिस तरीके से एक्चुअली वही ना, मतलब क्रिकेट ही रियल नहीं लग रहा है। muttiah muralidaran का बायोपिक आप बना रहे हो तो उनका जो एंटायर लाइफ है वो based on on a cricket, and outside the field जो है वो तो छोड़ ही दीजिए, मतलब Aravinda de Silva never looks like Aravinda de Silva. और ये चीज़ को आपको अवॉइड करना चाहिए था, क्योंकि आपको पता है कि ये चीज़ कॉपी नहीं हो पाएगी। आपको अरविंद डिसिल्वा लुक अलाइक उनका मैनरिज्म कॉपी करने वाला कोई मिलेगा नहीं। तो आपने क्या किया, दूसरा किसी कलाकार को डाल दिया, कालू के जगह में दूसरा किसी कलाकार को आपने डाल दिया, तो वो मैच नहीं कर पा रहे। और इतना ऑफ द फील्ड सीन्स दिखाने की भी कोई ज़रूरत नहीं थी। जैसे आप एम एस धोनी में देखेंगे कि उसमें ऑन द फील्ड जितने भी मोमेंट्स है वो सारे ओरिजिनल मोमेंट्स है, सिर्फ मॉर्फिंग किया गया है। और बाकी ऑफ द फील्ड मोमेंट्स जो है वहाँ पे भी एक छोटे बच्चे का आपको याद होगा कि एक छोटा बच्चा जो है अंडर सिक्सटीन या अंडर एटीन ऐसे स्कूल क्रिकेट खेल रहा था, तो वहाँ पे भी सुशांत सिंह राजपूत का फेस जो है उसको मॉर्फिंग कर दिया गया था एक छोटे बच्चे के ऊपर, और वो बच्चे का जो वॉइस है वो भी सुशांत ने डब किया था, तो just to make it real.
तो ये सारी जो अप्रोच है ना, ये एक फिल्म को नॉर्मल फिल्म से एक महान फिल्म, एक कल्ट फिल्म बनाती है, जो एम एस धोनी बन चुकी है और in terms of sports biopics in India. लेकिन ये फिल्म उसको वो हाइट्स को रीच करना तो दूर की बात है, ये अपना बेसिक जो है वो बेसिक ग्राउंड वर्क ही नहीं कर पाया। Data wise, the research wise, this things are good, like ये सब ठीक है, लेकिन वो ड्रामा और वो कैरेक्टर को वो मतलब ग्लोरीफाई करना, वो सारी चीज़ में ये मिस्ड आउट है। और इतनी उनकी मतलब क्रिटिकल सिचुएशंस बनी थी, इतनी ड्रामेटिक सिचुएशंस उनकी लाइफ में बनी थी, जैसे कि रणतुंगा ने वर्कआउट कर दिया था फील्ड से, ये सब चीज़ को भी उतना ड्रामाटाइज नहीं किया गया। तब background music also not supporting it, गाने तो छोड़ ही दीजिए, वो कुछ है ही नहीं। तो overall the film is the basically the lost of opportunity. बहुत बढ़िया एक मौका था, बहुत बढ़िया बायोपिक बन सकता था क्योंकि because of the eventful career of Muttiah Muralitharan, but sorry to say उतना कुछ खास हो नहीं पाया। दोस्तों यही था बेसिकली मेरा review about the film called 800। आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में आके बता सकते हो। कुछ भी अगर इस वीडियो से अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं आपके साथ मेरा अगला कोई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।